दोस्तों जय शनिदेव, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं साल 2024 में शनि कब राशि परिवर्तन करेंगे, कब मार्गी होंगे और मार्गी से वक्री होंगे। शनि का अस्त होना और उदय होना धनु राशि के लोगों को किस तरह से प्रभावित करेगा, जानेंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या असर पड़ेगा। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों शनि ज्योतिष शास्त्र में सबसे ज्यादा शक्तिशाली ग्रह माना जाता है। शक्तिशाली इसलिए क्योंकि शनि बहुत ज्यादा प्रभावी ग्रह है। शनि की ढैया हो या साढ़े साती, जातक के भविष्य पर गहरा प्रभाव डालती है। शनि को पाप व क्रूर ग्रहों में माना जाता है। हालांकि शनि स्वभाव में ऐसे नहीं है, बल्कि शनि एक न्यायप्रिय ग्रह है जो जैसा कर्म करता है उसी के अनुरूप फल भी प्रदान करते हैं। लेकिन शापित होने के वजह से शनि की दृष्टि जिस भाव पर पड़ती है उनका अनिष्ट होता है, यानी उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। कार्य क्षेत्र में समस्याएं पैदा हो जाती हैं। इस कारण शनि की छवि एक क्रूर ग्रह की बनी हुई है। शनिदेव बुध, शुक्र और राहु के साथ मित्रता का संबंध रखते हैं। सूर्य, चंद्रमा और मंगल के साथ ये शत्रुता का संबंध रखते हैं। बृहस्पति और केतु के साथ इनका संबंध सम रहता है। मकर और कुंभ राशियों के स्वामी माने जाते हैं। शनि एक राशि में लगभग ढाई वर्ष तक रहते हैं। इस कारण शनि का गोचर काफी अहम माना जाता है। शनि को प्रतिबद्धता का कारक ग्रह भी माना जाता है। उन्हें शिक्षा एवं शक्ति से काम करने वाले ग्रह के रूप में माना जाता है। शनि के प्रभाव से व्यक्ति अनुशासन में रहना सीखता है और शनि ग्रह से प्राप्त इन गुणों की वजह से व्यक्ति को अपने जीवन के लक्ष्य को पाने में मदद मिलती है। shani gochar 2024 के अनुसार शनि के प्रभाव से व्यक्ति समय का पाबंद और न्यायप्रिय बनता है। शनि हमें एक शिक्षक के रूप में जीवन की अमूल्य शिक्षा देते हैं और हमारे अंदर ऊर्जा का संचार करते हैं। इसके साथ ही वे इस ऊर्जा का सही दिशा में उपयोग करना भी सिखाते हैं। अगर व्यक्ति इस ऊर्जा का सही उपयोग करता है तो उसे अच्छे परिणाम मिलते हैं, जबकि शनि से मिली ऊर्जा को गलत दिशा में लगाने से नकारात्मक प्रभाव मिलने की भी संभावना रहती है। शनि ग्रह के प्रभाव से व्यक्ति अपने लक्ष्य को पाने के लेकर प्रतिबद्ध रहता है और न्याय का सम्मान करता है। शनि के कुंभ राशि में गोचर करने पर जीवन के विभिन्न पहलुओं जैसे कि व्यापार, नौकरी, विवाह, प्रेम जीवन, संतान पक्ष, शिक्षा और सेहत आदि पर असर दिखाई देगा।
और धनु राशि के लोगों के लिए 2024 में शनि तृतीय भाव में विराजमान होंगे, यानी शनि यहां अपनी ही राशि कुंभ में विराजमान है, लेकिन इस साल में चार बार अपना राशि परिवर्तन करेंगे, यानी वक्री होंगे, मार्गी होंगे, अस्त भी होंगे और उदय भी होंगे। साल की शुरुआत में शनिदेव आपके तृतीय भाव में यानी कुंभ राशि में मार्गी होंगे और यह समय आपके लिए काफी शानदार साबित होगा, क्योंकि शनि की मार्गी चाल जो कि आपको कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता देने का कार्य करेगी। आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। भाई बहनों का, परिवार जनों का पूरा सहयोग इस दौरान आपको मिलेगा। आपके रिश्ते भी मजबूत होंगे। और फरवरी में जब 11 फरवरी को शनि अस्त होंगे और ये लगभग 18 मार्च 2024 तक अस्त रहेंगे, तो अस्त अवस्था में आपको थोड़ा सा उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा, क्योंकि जब शनि अस्त होते हैं तो प्रभावहीन हो जाते हैं, यह अपनी शक्तियां खो देते हैं। तो ऐसे में आपके जीवन में कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे। ऐसे में आपको सावधान रहना होगा। 18 मार्च 2024 को जब शनि उदय हो जाएंगे तो आप राहत की सांस लेंगे। इस दौरान आपको अपने कार्य क्षेत्र में बढ़त दिखाई देगी, अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। 29 जून 2024 से 15 नवंबर 2024 तक शनि वक्री अवस्था में रहेंगे और जब शनि वक्री अवस्था में होंगे तो ये पीड़ित हो जाते हैं, कष्टहारी हो जाते हैं, कष्टदायी। तो ऐसे में कुछ उतार चढ़ाव जब देंगे, आपकी मेहनत के अनुरूप आपको फल की प्राप्ति नहीं होगी। तो ऐसे में मन परेशान हो सकता है। तो ऐसे में धैर्य रखें, लगातार प्रयास करें, लगातार मेहनत करें, क्योंकि शनि को एक कर्मफलदाता ग्रह माना जाता है जो जातक को उसकी मेहनत के अनुसार फल देता है। और शनि आपके दूसरे और तीसरे भाव के स्वामी हैं और तीसरे भाव में ये यहां रहेंगे। धनु राशि के लिए शनि एक तटस्थ ग्रह है और तीसरा भाव साहस का होता है और शनि के तीसरे भाव में होने से यहां आपको कैरियर में अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी, धन कमाने के अच्छे अवसर आपको मिलेंगे, भाई बहनों का भी पूरा सपोर्ट मिलेगा। मई 2024 के बाद आपके मन में कुछ निराशा पैदा हो सकती है, आपके प्रयासों में कुछ रुकावट आ सकती है। तो ऐसे में शांत रहें, निरंतर प्रयास करते रहें, क्योंकि आपको लाभ पाने में अड़चनों का सामना तो करना पड़ेगा। ऐसे में आपको अपने रिश्तेदारों से भी सहयोग मिलेगा। shani gochar इस साल यानी 2024 में आपके कैरियर में पदोन्नति लेकर आएगा। इस दौरान स्थान परिवर्तन के योग भी बनेंगे और यह बदलाव आपके जीवन में एक अच्छी अनुभूति लेकर आएगा और यह समय आपके लिए लाभदायी साबित होगा। परिवार को लेकर आपकी जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं, उन जिम्मेदारियों का निर्वाह आप अच्छे से करेंगे। आपके जीवन में जो अड़चने आ रही हैं वो भी सब समाप्त हो जाएंगी और शनि की कृपा दृष्टि आप पर होगी, आपके ऊपर छप्पर फाड़ के धन बरसेगा। जब शनि अस्त रहेंगे 11 फरवरी से 18 मार्च तक, तो यह समय ज्यादा फलदायी नहीं होगा। इस समय आपको धन हानि होने के, पारिवारिक सुख में कमी आने के संकेत रहेंगे। जब शनि उदय हो जाएंगे तो आपके लिए प्रगतिशील समय होगा और इस दौरान जब शनि वक्री होंगे तब भी आपको थोड़ा धन खर्चा बढ़ सकता है, तो ऐसे में फालतू के खर्च ना करें, बचत करने की कोशिश करें। वैसे यह पूरा साल लगभग शन, शनि की कृपा धनु राशि के लोगों पर बनी होगी। और सबसे खास बात यह होगी, जब साल की शुरुआत में 2024 की शुरुआत में शनि अपनी ही राशि में मार्गी अवस्था में होंगे तो गुरु भी अपनी ही राशि में मार्गी अवस्था में होंगे और गुरु आपके पंचम भाव में है, तो ऐसे में गुरु और शनि की दोनों की कृपा आप पर बरसेगी और कर्मफलदाता शनिदेव आपकी मेहनत का परिणाम आपको देंगे। तो यह समय आपके लिए काफी सकारात्मक साबित होगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।